Pension application of rules for central government employees. Pension नियमों की प्रयुक्ति केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए। डिस्क्लेमर, यह Training मटेरियल केवल ऑफिशियल्स की Training के लिए है। इसे सरकार की गाइडलाइन के रूप में मान्य न किया जावे। किसी भी तरह की संशय की स्थिति में सरकार की गाइडलाइन, Rules, Regulations व लॉज को ही मान्य किया जावे। मेरे द्वारा pension रूल से संबंधित प्रावधानों पर एजुकेशनल वीडियोस की एक सीरीज तैयार की गई है। यह वीडियो उन्हीं में से एक है। इस एजुकेशनल वीडियो में central civil services pension rule 1972 के विभिन्न प्रावधान कंप्रहेंसिव रूप में इनकॉर्पोरेट किए गए हैं। लेटेस्ट चेंजेस को भी शामिल करने का प्रयास किया गया है, परंतु फिर भी आपको सुझाव है कि विस्तृत जानकारी के लिए central civil services pension rule 1972 का संदर्भ अवश्य लेवें। इस वीडियो में हम pension रूल के एप्लीकेशन प्रावधान को देखेंगे, जो कि रूल 4 तक हैं। रूल 1 यह कहता है कि central civil services pension rule 1972 1 जून 1972 से लागू हुए हैं। रूल 2 प्रयुक्ति या एप्लीकेशन। यह नियम 31 दिसंबर 2003 को या उससे पहले नियुक्त और सामान्य भविष्य निधि की सदस्यता लेने वाले शासकीय सेवकों पर लागू होंगे। इसके अलावा यह नियम इन पर भी लागू होंगे। केंद्र शासित प्रदेशों के शासकीय सेवकों पर। वे शासकीय सेवक जो दिनांक 1 जनवरी 2004 से पहले नियुक्त हुए हों और इंडक्शन Training पर रखे गए हों और नियुक्ति की दिनांक से वेतन प्राप्त कर रहे हों। वे शासकीय सेवक जो दिनांक 1 जनवरी 2004 से पहले नियुक्त थे और इंडक्शन Training पर थे और इस तरह के प्रशिक्षण के दौरान स्टाइपेंड या वृत्ति का प्राप्त कर रहे थे, बशर्ते इस तरह के प्रशिक्षण की अवधि को केंद्रीय सिविल सेवा pension नियम 1972 के तहत अर्हक सेवा के रूप में मान्य किया जाता हो। परंतु यह नियम लागू नहीं होंगे रेलवे के एम्प्लॉइज पर, आकस्मिक और दैनिक वेतन भोगी सेवकों पर, आकस्मिकता निधि से भुगतान किए जाने वाले सेवकों पर, अंशदायी भविष्य निधि के लाभ के हकदार सेवकों पर।
अखिल भारतीय सेवाओं के सदस्यों पर। अखिल भारतीय सेवाओं के सदस्य भारत सरकार के माध्यम से या राज्य सरकार के माध्यम से जिनके संवर्ग में वह कार्य करते हैं, pension प्राप्त करने का विकल्प चुन सकते हैं। यह नियम इन पर भी लागू नहीं होंगे। विदेशों में राजनयिक, काउंसलर या अन्य भारतीय प्रतिष्ठानों में सेवा के लिए स्थानीय रूप से भर्ती किए गए व्यक्ति, अनुबंध पर नियोजित व्यक्तियों को छोड़कर जब अनुबंध अन्यथा प्रदान करता हो। ऐसे व्यक्ति जिनकी सेवा के नियम और शर्तें संविधान या उस समय लागू किसी अन्य कानून के प्रावधानों के तहत विनियमित हों। नियम तीन, यह ग्रेजुटी से संबंधित है यदि सेवा दस वर्ष से कम है। दस वर्ष से कम की सेवा वाले अस्थायी शासकीय सेवक जो अधिवार्षिकी के कारण सेवा से मुक्त हुए हों या सेवा से पृथक किए गए हों, स्थायी Government एम्प्लॉयज के तरह ही ग्रेजुटी के लिए पात्र होंगे। नियम चार, गैर pension से pension प्रतिष्ठान में स्थानांतरण पर विकल्प। गैर पेंशनरी प्रतिष्ठानों से पेंशनरी प्रतिष्ठानों में स्थानांतरित शासकीय सेवकों को pension चयन करने हेतु विकल्प प्रस्तुत करना होगा। इस विकल्प का प्रयोग शासकीय सेवक के स्थायी स्थानांतरण के आदेश जारी होने की दिनांक से छह माह के भीतर आवश्यक रूप से प्रस्तुत किया जाना होगा। यदि शासकीय सेवक आदेश जारी होने के दिनांक को अवकाश पर था तो अवकाश से लौटने के छह माह के भीतर जो भी बाद में हो विकल्प प्रस्तुत करना होगा। उपनियम एक के परंतु के तहत विकल्प का प्रयोग लिखित रूप में किया जाएगा और ऐसा आदेश जारी करने वाले प्राधिकारी को सूचित किया जाएगा। एक बार प्रयोग किया गया विकल्प अंतिम होगा। इस वीडियो में हम pension रूल के एप्लीकेशन प्रावधान को देखेंगे, जो कि रूल फोर तक है। रूल वन यह कहता है कि central civil services pension rule 1972 1 जून 1972 से लागू हुए हैं।